हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 1 की वर्कशीट नंबर 110, जो कि 16 नवंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों maths यानी कि गणित। सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे और Class 1 के सामने आप अपना सेक्शन ए बी सी जो भी आपका सेक्शन है वो लिख देंगे। ठीक है बच्चों, तो चलिए इस वर्कशीट को शुरू करते हैं और इस वर्कशीट का आज का टॉपिक है रंग बिरंगे दिए। लीना ने त्योहारों की शुरुआत में पुराने दियों पर रंग किया था। उसने उन दियों का प्रयोग घर को सजाने के लिए किया। अब लीना यह देखना चाहती है कि उसके पास कितने रंगे हुए दिए बच गए हैं। लीना ने हर रंग के 10-10 दिए रंगे थे। तो बच्चों, एक लड़की है लीना और उसने सोचा कि दिवाली आ रही है, क्यों ना जो दिए हमारे पास रखे हुए हैं पहले से ही उनको अलग-अलग रंग से रंग दिया जाए और फिर घर को सजाने के लिए उनको इस्तेमाल किया जाए। ठीक है, अब देखो हुआ क्या कि यह पता लगाने में लीना की मदद करते हैं कि अब उसके पास किस रंग के कितने दिए बचे हैं। देखो, लीना ने लाल रंग के 10 दिए रंगे थे और उसने 4 दिए इस्तेमाल किए। 4 टोटल दिए रंगे थे और 4 उसमें से इस्तेमाल कर लिए। तो अब लीना के पास कितने दिए बचे होंगे? तो आंसर आ जाएगा 6 दिए। कैसे पता चलेगा? देखो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये 10 दिए हैं जिसमें से 4 दियों को उसने इस्तेमाल कर लिया, यानी 1 2 3 4, इनको तो इस्तेमाल कर लिया। अब बचे कितने हैं? 1 2 3 4 5 6। तो कुल मिला के कितने दिए बच गए? 6 दिए। ठीक है बच्चों, अब ऐसे आगे कह रखा है कि आप भी अपने शिक्षक को बताइए कि आपने कैसे पता लगाया। प्रश्न है कि लीना ने पीले रंग के 10 दिए रंगे थे और उसने 6 पीले दिए इस्तेमाल किए। अब लीना के पास कितने दिए बचे होंगे? तो देखो, टोटल दिए थे 10, उसमें से 6 दिए तो इस्तेमाल कर लिए गए, तो 10 में से हम 6 को घटा देंगे। तो 10 में से 6 को घटाने के बाद कितने दिए बच जाएंगे? तो बच्चों आप घटा के देखेंगे, बचेंगे 4 दिए। क्या उत्तर आ जाएगा बच्चों? 4 दिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं कि लीना ने हरे रंग के 10 दिए रंगे थे और उसने 7 हरे दिए इस्तेमाल किए। अब लीना के पास कितने दिए बचे होंगे? तो देखो, 10 थे हरे रंग के दिए, उसमें से 7 तो उसने इस्तेमाल कर लिए हैं, तो 10 में से हम 7 घटा देंगे, तो अब दिए बचे कितने हैं? घटाने के बाद हमें पता चलेगा कि 3 दिए बचे हुए हैं। तो यहाँ पे हम लिख देंगे 3 दिए। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न है कि लीना ने नीले रंग के दस दिए रंगे थे और उसने पांच नीले दिए इस्तेमाल किए, तो अब लीना के पास कितने दिए बचे हैं? तो देखो बच्चों, लीना ने कितने रंगे थे दिए? दस, और इस इस्तेमाल कितने कर लिए? पाँच। तो दस में से अगर हम पाँच घटाते हैं तो हमारे पास बच जाएंगे पाँच दिए। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। लीना ने सुनहरे रंग के दस दिए रंगे थे और उसने दो सुनहरे दिए इस्तेमाल किए, यानी कि दस रंगे थे और दो इस्तेमाल कर लिए। अब हमें बताना है कि लीना के पास कितने दिए बच गए हैं। तो दस में से हम दो घटाएंगे तो आंसर आ जाएगा आठ दिए। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों से बातचीत कीजिए कि उन्हें भी लीना की तरह पुराने सामान को दोबारा प्रयोग में लाना चाहिए। बेकार के सामान से उपयोगी सामान बनाने से क्या फ़ायदा होता है, इस पर भी बातचीत कीजिए। तो बच्चों, ये थी आज की हमारी maths यानी कि गणित की वर्कशीट। एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.